Assalamu alaikum how are you my youtube family आज हम एक्सराइस नंबर 3 स्टार्ट करेंगे जिसका कुस्टर नंबर 1 है Write the following numbers in words इसके लिए सानी की नहीं हम लिख लेंगे उपर 1s, 10s, 100s and 1000s 5342 7123 5321 8,035 क्योंके इसमें 100 गिवन नहीं है तो इसमें only 8,035 आएगा 9,899 अब इसके अंदर उने हमें 1000 से जादा एक वैल्यू दिया है जैसे 1s, 10s, 100s, 1000s and 10,000 10,000 नहीं तो इसमें 80,000 की कैटेगरी में आते है 80,321 तो next question पर आते है Question number 2 है Why are the following numbers in numerals? अब हमने इनको numerals में लिखता हूँ हैं हमें words में दिये हूए हैं A. 5,840 5,840 6,363 6,363 32,308 क्योंके 300 के पर 10 गिवन नहीं है तो ये 8 ऐसे आ जाएगा Next 8,587 8,000 है हमारे पास 5,887 Next 64,033 64,000 64,000 है And only 33 है 100 के वन नहीं है तो 100 की जगह हम इसमें क्या लगा देंगे? 0 And 33 41,999 41,999 All right Now question number 3 है Fill in the blanks अब ये blanks हैं को हमने कैसे fill करना है? 2,347 अब 1000 वाली वाल्यू हम 1000 में लिखेंगे इसमें 2,300 And 4,10 है और 7,1 अब ये भी इसी तरह से हम कर लेंगे 6 हमारे पास 1000 है 700 है 8,10 और 0,1 अब इसमें कैसे होगा? इसमें आप 10,000 की क्योंके वाल्यू आ गई है अगर आपको मुश्किल लगी तो आप इसको यहां से भी स्टार्स कर सकनें इसमें के वहले 1s लिख लें जैसे कि 0 10 से मारे पास 6 100 मारे पास 5 And 4 And 3 इस तरह से भी हम इसको लिख सकते हैं अगर आपको confusion होतो Otherwise आप ऐसे ही लिख लें जैसे कि 53,000 5 जो है वो 10,000 है 3 जो है वो 1000 है 100, 4 10s मारे पास 0 And 1s 6 Next पी सेम इसी तरह ही है 9 हमारे पास 10,000 है 2 हमारे पास 1000 है 100 हमारे पास 3 4 10s and 1 1s Question number 4 है Match with correct number अब इसको match करने हैं हमने correct number के साथ 7,800 अब हम देखेंगे 7,800 यह है 7,800 इसको match कर देंगे इसके साथ 82,651 82,651 Next 15,763 15,763 यहां से भी हम इसे देखेंगे और इसको match कर देंगे Next है हमारे पास 53,102 53,000 यह है 53,000 and 26 नहीं यह नहीं है इसका मतब है 100 यह यह वदा है क्योंके दोनों में 53,000 है लेकिन यह सेम है 100 कहा इसमें 100 गिवन नहीं है 2,357 2,357 5,326 5,326 384 384 300 नहीं फर्स्ट पर जो स्टार्ट पर है वो है 384 4 and 6 की क्योंके उसने हमें value पूछी है तो 4 हमारे पास 1000 and 6 हमारे पास 10s यह इसकी values है next question number 6 है write the place value of each digit of the numbers given below तो नीचे numbers देगे इनकी place value हमें बतानी है कि इन मसले 10,000 कौन सा है 1000 कौन सा है 100 कौन सा इसके लिए भी हम वैसे करेंगे 1s, 10s, 100s and 1000 अब इसमें 10,000 क्योंके नहीं है तो हम यह 1000 स्टार्ट करेंगे 2 पे 1000, 357 next में हम इसी तार करेंगे लेकिन इसमें क्योंके 10,000 है इसलिए यह 6, 7, 8, 1 and 5 अब इसमें भी 1s, 10s, 100s, 1000 and 10,000 इसका मतलब 8 जो है वो 10,000 है, 2,000 है, 300 है, 0, 10s and 1, 1s same, 75,389 next question question number 7 है, write the values of the in circle digits अब जो circle digits की है मैं उनकी हमने values बतानी है जैसे कि यह 1s और यह 10s, 10s तक ही आगी तो it means यह 10s next 1s, 10s, 100 and 1000 इसका मतलब यह 1000 है इसको हम 1000 लिख देंगे 1s, 10s, 100, 1000 and 10,000 इसका मतलब यह 10,000 में आ जाएगा okay 1s and 10s यह 2nd पर है तो यह 10s है 1s, 10s, 100 and 1000 it means यह 1000 हो गया 1s, 10s, 100 it means यह 100 है next यह 1s है 1s, 10s and 100 1s, 10s, 100, 1000 and 10,000 10 and 1000 1s, 10s, 100 and 1000 यह 1000 है next question write the value of all digits अब यह तो नहीं ने values प्रेंने के all digits की हमने value लिखनी है यह 10,000 है यह 1000 है यह 100s है यह 10s है और 1s है अब इसकी value कैसे बन जाएगी जैसे बन जाएगी 7, 3, 8, 5 and 2 all right 73,852 next इसकी भी ऐसे हमने लिखनी है यह 1s, 10s, 100, 1000 and 10,000 46,319 now next question है हमारा इसकी अब इसकी अब इसकी अब इसकी इसकी प्रेंगे next लेकिंगे next लेकिंगे 3rd 6,371 6,371 6,371 इसको भी हम circle करतेंगे इस तरह से next 4,000 plus 500 plus 9,10s and 8,1s अब इसमें 4,005 इसमें पता चल गया 4,5,9 and 8 4,5,9 and 8 4,5,9 and 8 इसको हम circle कर देंगे 7,10,000 2,200 7,10,1 अब इसना से हम इसना से नंबर भी याद कर सकते हैं 7,2,2,7,1 7,2,2 7,2,2,7,1 इसको हम circle कर देंगे next 3,10,000 5,200 plus 7 10s plus 6 1s means 3,5,2,7,6 3,5 3,5,2,7 and 6 इसको हम circle कर देंगे